हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr Vikash Baghel और आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा उन लोगों के बारे में जिनके चेहरे पर दाग-धब्बे हमेशा नज़र आते हैं। चेहरा उनका बेजान सा रहता है, दाग-धब्बे होने की वजह से वो बाहर भी नहीं निकल पाते। तो ऐसे लोगों के लिए आज मैं एक ऐसा नुस्खा लेके आया हूँ जिसका अगर वो रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे तो उनके चेहरे के ऊपर जो दाग-धब्बे हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे, शरीर के अंदर एनर्जी आएगी और उनका जो चेहरा है स्वस्थ हो जाएगा, चेहरा एक तरह से साफ नज़र आएगा। उनके लिए क्या करना चाहिए, चलिए दोस्तों आज की वीडियो के माध्यम से हम जान लेते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको ज़रूरत पड़ेगी लगभग लगभग दो गिलास पानी की। आपको एक बर्तन के अंदर दो गिलास पानी डालना है। इसको आपको हल्का हल्का सा गर्म करना है। गर्म करते करते आपको इसके अंदर एक चम्मच की मात्रा में सौंफ डाल देनी है। अच्छी प्रकार से सौंफ को उबल जाने दें, अच्छी प्रकार से वो सौंफ का पानी बन जाने दो। इसके बाद आप इसमें तीन से चार काली मिर्च डाल दें, तीन से चार आपको इसके अंदर लौंग डाल देनी है, दो से तीन आपको इलायची डाल देनी है और आपको थोड़ी सी मात्रा के अंदर दालचीनी इसके अंदर मिक्स कर देनी है। दालचीनी के अगर आपके पास दो टुकड़े भी हैं तो भी बहुत ज़्यादा रहेगा। इन दोनों को आप डाल दीजिए। डालने के बाद आपको इसे अच्छी प्रकार से उबालना है। इस तरीके से आपको उबालना है कि जो दो गिलास पानी है वो उबलते उबलते एक गिलास तक रह जाएगा। जब वो एक गिलास रह जाए तो आपको इसे उतार लेना है, अच्छी प्रकार से इसे छान लेना है। छानने के बाद आपको इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देना है। जब यह पूरी तरीके से ठंडा हो जाए या फिर हल्का सा भी गुनगुना रहे तो जैसे सिप सिप करके पीते हैं कुछ इस प्रकार से इसे आपको पीना चाहिए। अगर आप इस उपाय को एक महीने तक इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके जो चेहरे के ऊपर दाग-धब्बे होते हैं, कील मुहासे आ जाते हैं, चेहरा बेजान सा नज़र आता है, चेहरे के ऊपर रंगत नहीं आती है, इन सभी को सुधारने में यह मदद करेगा। क्योंकि दोस्तों इसका इस्तेमाल करने की एक वजह होती है। दोस्तों जो दालचीनी है, इलायची है, लौंग है, सौंफ है और दोस्तों इसके अंदर काली मिर्च है, ये आपके शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इनके अंदर अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, अच्छी प्रकार के इसके अंदर एंटीबायोटिक तत्व पाए जाते हैं, चेहरे को साफ़ करने वाले सभी प्रकार के तत्व इसके अंदर मौजूद होते हैं। तो अगर आप इसका इस्तेमाल रोज़ाना सुबह सुबह खाली पेट करते हैं तो भी आपका चेहरा काफ़ी ज़्यादा सुंदर हो जाएगा। इसके साथ ही आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी। इम्यूनिटी स्ट्रांग होने की वजह से आपको शरीर में किसी प्रकार की बीमारी भी नहीं लगेगी। जिन इंसानों को बार-बार सर्दी खांसी जुकाम की दिक्कत रहती है, इस उपाय को करने के बाद उनको सर्दी खांसी जुकाम में भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसका एक और फ़ायदा होता है, अगर रोज़ाना के तौर पर आप इस उपाय को करते हैं तो इससे आपको खांसी की समस्या में भी काफ़ी ज़्यादा सुधार हो जाता है। गले के अंदर बिल्कुल भी दर्द नहीं रहता, गला भी पूरी तरीके से खुल जाता है। चेहरे के साथ साथ आप अन्य फ़ायदे भी इस उपाय से उठा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यह वीडियो आपको कैसी लगी comment में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।